Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 11 देखेंगे exercise 9.8 का। क्या कहता है, Integration करना है हमने e की पावर x इंटू में x square minus x plus one पूरे के अपॉन में x स्क्वायर प्लस वन की होल थ्री बाई टू है पावर और डी एक्स। ठीक है भाई, इसको इंटीग्रेट करेंगे तो देखिए हमें क्या करना है, हमने यहां बताया है आपको कि e की पावर x को अंदर लेके जाना है, लेकिन तब लेके जाएंगे जब अंदर का मामला अपना सेट हो जाएगा। ठीक है, देखिए आप अगर ये क्वेश्चन देख रहे हैं तो इससे पहले की वीडियो अगर आपने नहीं देखी है, क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट कीजिए, आपको अच्छे से समझ आएगा। फिर देखिए हम कैसे करेंगे भाई, e की पावर x इसको हम कैसे सेट कर दें। यहां पे देखें तो नीचे x स्क्वायर प्लस वन दिख रहा है अपने को, और ऊपर देखें तो x square minus x plus one, तो इसको और इसको एक साथ लिख सकते हैं ना, हम एक जगह लिख सकते हैं भाई, बिल्कुल लिख सकते हैं। एक्स स्क्वायर प्लस वन एक जगह और माइनस वन पीछे लिख दें, कोई फर्क नहीं पड़ता। एक्स स्क्वायर प्लस वन की होल थ्री बाई टू चल रहा है इंटू डी एक्स। क्लियर है। अब हम करेंगे इसको सेपरेट सेपरेट। ये जो दिख रहा है डिनोमिनेटर में, ये एक्स स्क्वायर प्लस वन के साथ भी है और ये एक्स के साथ भी है। तो क्या करेंगे, e की पावर x और इसकी बात कर लें तो x square plus one upon x square plus one की होल थ्री बाई टू, ठीक है, minus x upon minus x upon क्या है भाई, एक्स स्क्वायर प्लस वन की whole power three by two into d x. Clear है यहां तक। अब आगे देखो भाई, एक पावर, इसकी पावर कितनी है वन, इसकी पावर कितनी है थ्री बाई टू, तो वन कट जाएगी, मतलब वन बाई टू बच जाएगी ना, यहाँ वन बाई टू बच जाएगी। थ्री बाई टू का मतलब डेढ़ हो गई भाई, वन बाई टू बच गई। अब यहाँ पावर इसको काट के आप लिख लेंगे कितनी, वन बाई टू बच गई। ठीक है, अब बात करें तो e की x को अंदर मल्टीप्लाई कर लें, तो e की x into one upon x square plus one की पावर कितनी बच गई अब यहाँ, half into d x, minus ये वाला माइनस, और e की x इससे भी मल्टीप्लाई करें तो e की x into x upon x square plus one की power three by two d x. ठीक है भाई, अब कैसे करें, देखो अब हमें बाई पार्ट्स करना है इसको, तो फर्स्ट सेकंड किसको माने, अब क्वेश्चन ये आता है, तो हमने आपको बताया है स्टार्टिंग से कि हमने उसको फर्स्ट सेकंड मानना है जिसका डिफरेंशिएशन दूसरे में नजर आए। तो इसका डिफरेंशिएशन ये है भाई, ई की एक्स का तो ई की एक्स ही रहेगा, डिफरेंशिएशन वही आता है, इसमें तो कुछ देखना ही नहीं है। तो ये बचा, इसका डिफरेंशिएशन ये है या इसका ये है। देखो अगर आप इसको देखते हैं, अगर आप इसको देखें तो क्या बनेगा यहाँ पे देखो, और इसको देखें तो क्या बनेगा, ये पावर थ्री बाई टू है ना। अगर आपने इसको डिफ्रेंशिएट करें, देखो ये करता हूं मैं, अपने को डिफरेंशिएट मैं आपको करके दिखाता हूं किसको, वन अपॉन ये है ना एक्स स्क्वायर प्लस वन की पावर मैं वन बाई टू है तो उसको ऊपर ले जाता हूं तो माइनस वन बाई टू बन गई भैया, क्लियर है। तो यहाँ क्या हो जाएगा माइनस वन बाई टू आगे, पहले पावर का करेंगे एक्स स्क्वायर प्लस वन और माइनस वन बाई टू में से एक और जाएगी तो थ्री बाई टू बन जाएगा। अब करेंगे अंदर का, ये तो पावर का क्या है, अंदर का करेंगे तो एक्स स्क्वायर का इंटू टू एक्स और लिखोगे, टू से टू कट जाएगा, तो ये क्या आ गया यहाँ से माइनस ऑफ और ये एक्स स्क्वायर प्लस वन की whole power minus three by two into x, यानी कि माइनस एक्स अपॉन और इसको नीचे ले आओ एक्स स्क्वायर प्लस वन की whole power three by two आ रहा है भाई। तो देखो <clears throat> माइनस ये एक्स अपॉन ये आ रहा है कि नहीं आ रहा, x upon x square plus one की पावर थ्री बाई टू है कि नहीं है, तो इसका डिफरेंशिएशन इसमें नजर आ रहा है भाई बिल्कुल। तो हम किसको मानेंगे, इसको फर्स्ट सेकंड मानेंगे और इसको एज इट इज रखेंगे। ये बन गया फर्स्ट वन अपॉन ये और ये सेकंड ई की पावर एक्स। अब करें बाई पार्ट्स इसको सोल्व। देखिए ये रफली आपने कर लेना है, ये यूज में आएगा अभी देख, देखते हैं हम। पहले वाला एज इट इज भाई one upon x square plus one की whole power one by two as it is, दूसरे का Integration यानी ई की पावर एक्स का integration minus integration of first का differentiation d by d x of किसका, one upon x square plus one की whole power one by two का, ठीक है। और दूसरे का Integration दूसरा क्या ई की पावर एक्स है, और जो ये आ जाएगा उसका Integration एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे, क्लियर। अब आगे देखो माइनस इसको एज इट इज लिख लें भाई, माइनस Integration ऑफ ई की power x into x upon x square plus one की whole power three by two d x, clear. अब ये क्या बन गया भाई वन अपॉन ये तो लिख देंगे एक्स स्क्वायर प्लस वन की whole power one by two e की पावर एक्स का Integration ई की एक्स ही होता है, माइनस इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो इसका डिफरेंशिएशन देखो भाई इसका नीचे है, इसको ऊपर लेके गए तो माइनस वन बाई टू बना, और फिर हमने करके दिखाया आपको कैसे डिफरेंशिएट किया, तो क्या है इसका डिफरेंशिएशन वो माइनस ऑफ एक्स, तो ये माइनस इसमें है तो यहाँ क्या बन जाएगा प्लस बन जाएगा माइनस माइनस, और अंदर क्या आ जाए लिख देता हूं मैं x upon x square plus one की पावर थ्री बाई टू, इसका डिफरेंशिएशन लिख दिया। ई की पावर एक्स का Integration ई की एक्स ही होता है इंटू डी एक्स, माइनस ये चल रहा है भाई ई की x into x upon x square plus one की whole power three by two d x, clear है। अब यहां देखें तो ये देखो ये प्लस के साथ है, ये माइनस के साथ है, ई की एक्स इसमें भी है इसमें भी, और एक्स अपॉन ये और एक्स अपॉन ये, सेम चीज एक बार माइनस के साथ एक बार प्लस के साथ, इस सारे से सारा कट गया, तो क्या आ गया आपका one upon x square plus one की पावर वन बाई टू, ई की पावर एक्स ऊपर है ये प्लस सी, यही क्या हो जाएगा इसका आंसर। ये है भाई आपका क्वेश्चन नंबर 11, आप इसको नोट कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर 12 देखेंगे भाई, देखो क्या है, Integration करना है हमने x ई की power two x upon one plus two x का होल स्क्वायर डी एक्स, इसका Integration करना है। तो देखो कैसे करेंगे हम, इसमें नीचे अगर देखिए तो वन प्लस टू एक्स का होल स्क्वायर नजर आ रहा है, आ रहा है ना, तो ऊपर भी अगर यहाँ पे ई की टू एक्स जो है, अब अपना काम कैसे होगा, देखो आपने एग्जाम में क्वेश्चन को समझना है कि आपका ये क्वेश्चन कैसे हो जाएगा, वहां ये नहीं लिखा मिलेगा कि ये इस एक्सरसाइज से आया है, ये आपको प्रैक्टिस से सब समझ आ जाएगा। जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको समझ आने लगेगा कि ये तो ये फॉर्म बन जाएगी Integration की, ये ये फॉर्म बनेगी, इसको ऐसे कर लेना है, है ना, बहुत इजी लगने लगेंगे। अब देखो यहाँ पे अगर बात करें तो नीचे जैसा ऊपर बनाने की कोशिश करते हैं भाई, जो पीछे अभी क्वेश्चन देखा हमने उसके अंदर तो क्या था भाई, वन को पीछे लिखा था, उसको उसके साथ में लिख लिया था, तो हम अपना काम बन गया था। यहाँ अपने को पूरा काम जैसे नीचे दिख रहा है वन प्लस टू एक्स, ऐसा ऊपर बनाना पड़ेगा। ऊपर तो खाली एक्स है ना, तो सबसे पहले अब वन ऐड और वन सब्ट्रैक्ट तो करेंगे नहीं, पहले तो टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। पहले क्या करना पड़ेगा, इसको टू से मल्टीप्लाई, ऐसा बनाने के लिए यहाँ टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा या, ठीक है, और टू से मल्टीप्लाई करोगे तो डिवाइड भी करना पड़ेगा। Upon one plus two x का होल स्क्वायर नीचे चल रहा है, क्लियर है भाई, डी एक्स। अब यहां देखें तो मैं चाहता हूं कि जो नीचे दिख रहा है वही क्या दिखे, ऊपर दिखे, है ना। तो पहले तो हमने टू से मल्टीप्लाई कर लेना है, उसके बाद आपने इसमें एक ऐड करेंगे। अब ऐड करेंगे तो सब्ट्रैक्ट भी करना पड़ेगा, है ना, इक्वल रख, बैलेंस रखनी है बात। तो I is equal to one by two बाहर है, इसमें एक ऐड कर दूं टू एक्स में तो एक सब्ट्रैक्ट भी करना पड़ेगा, और इसको कर देता हूं ब्रैकेट में बंद, और इसके अपोन में चल रहा है वन प्लस टू एक्स की होल स्क्वायर और e की पावर टू एक्स यहाँ पे डी एक्स, क्लियर। अब इसको कर देते हैं हम सेपरेट सेपरेट, तो वन प्लस टू एक्स के नीचे ये है और वन के नीचे भी है ये। ये करने के लिए तो ये कहानी रची थी हमने, अपना फायदा हो जाए। तो यहाँ क्या हो जाएगा, one by two integration of one plus two x के अपॉन में वन प्लस टू एक्स का होल स्क्वायर ई की power two x d x, और माइनस वन के अपॉन में भी है ये, तो वन बाई टू इसके साथ भी लिख लेता हूं मैं, माइनस वन बाई टू, ये वाला वन बाई टू भाई ये इसके साथ भी आएगा ना जो आप सेपरेट करेंगे, माइनस वन बाई टू और integration of One upon one plus two x का होल स्क्वायर और e की पावर टू एक्स इसके साथ भी है डी एक्स। क्लियर है? अब देखो यहाँ पे देखें तो इससे एक कट जाएगा, एक बच गई भाई, एक बच गई। अब हम यहाँ पे देखें तो ये one by two integration of one upon one plus two x e की power two x d x minus one by two one upon one plus two x का होल स्क्वायर और ई की power two x d x. ठीक है, अब इसको इंटीग्रेट करेंगे तो हम शुरू से बता रहे हैं आपको ये बात कि हमें ये देखना है कि किसका डिफरेंशिएशन दूसरे में नजर आ रहा है। तो इस ये e की टू एक्स तो e की टू एक्स इसमें भी है, इसमें भी है। यहाँ देखें तो ये one upon one plus two x है, इसकी पावर कितनी है वन, और यहाँ इसकी पावर कितनी है टू। तो इसका डिफरेंशिएशन ये है या इसका ये है? इसका ये आएगा भाई, इसका ये आएगा। देखो इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो ये आएगा, इसको ही हमने मानना पड़ेगा फर्स्ट सेकंड। इसको क्या रखेंगे एज it is. हमने बताया है मोटे तौर पे कि जिसकी पावर छोटी है उसका ही होता है, दूसरे में बड़ी वाला जो दिखता है वो डिफरेंशिएशन। ठीक है, छोटे वाले का डिफरेंशिएशन वो दिख जाएगा। कैसे अब देखते हैं, हम इसको बाई पार्ट्स करेंगे। ये सारा क्या है वन अपॉन ये, ये फर्स्ट है और ये सेकंड। तो पहले वाला एज it is भाई वन बाई टू ओवरऑल बाहर है, पहले वाला एज it is यानी one upon one plus two x as it is, दूसरे का Integration ई की टू एक्स का integration e minus integration of first का differentiation d by d x of किसका one upon one plus two x का, और दूसरे का Integration दूसरा क्या ई की पावर टू एक्स है डी एक्स, जो ये आ जाएगा उसका Integration करना है आपने एक्स के रिस्पेक्ट में ये। ठीक है, ये तो इसी को किया है हमने सारा, ये वन बाई टू ओवरऑल बाहर था तो ये ब्रैकेट अब कर दो बंद, थोड़ी बड़ी सी बना दे भाई ब्रैकेट है, ब्रैकेट तो ये भी सेम है ये भी है, लेकिन थोड़ा साइज बड़ा कर लो, इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, <clears throat> अब यहाँ पे देखें तो अब इसको हम, इसको भी तो लिखना है माइनस वन बाई टू और integration of one upon one plus two x का होल स्क्वायर ई की power two x d x है भाई। अब यहाँ पे देखें तो करते हैं अब इसको सोल्व। वन बाई टू को हम अंदर लेके जाते हैं तो ये वन बाई टू इंटू ये क्या हो जाएगा one upon one plus two x रहेगा भाई, और ई की टू एक्स का Integration ई की टू एक्स बाई और टू एक्स का टू और आएगा, एक्स का कोफिशिएंट से डिवाइड और करना है हमने। ठीक है, माइनस integration ऑफ, अब यहां देखें तो one upon one plus two x है, तो वन प्लस टू एक्स की पावर माइनस वन हो जाएगा, ऊपर जाएगा तो। अब इसको डिफ्रेंशिएशन करें, डिफ्रेंशिएट तो माइनस वन आगे, वन प्लस टू एक्स यहाँ कितना हो गया माइनस वन और एक और कम कर देना है तो माइनस टू हो जाएगी। अब इसका अंदर का वन का जीरो, टू एक्स का इंटू टू और लिखेंगे, यानी ये क्या आ गया माइनस का टू अपॉन, भाई ये माइनस का two upon one plus two x की पावर माइनस दो ऊपर थी, नीचे आके प्लस की दो हो जाएगी। तो इसको मैं लिख देता हूं यहाँ, इसका डिफ्रेंशिएशन माइनस का टू है ना, तो ये माइनस को क्या कर देगा plus, plus two upon two upon one plus two x का होल स्क्वायर, और दूसरे का Integration ई की टू एक्स का Integration ई की टू एक्स बाई टू आएगा, और ये डी एक्स लिख दिया भाई, माइनस ये one by two integration of one upon one plus two x का होल स्क्वायर ई की power two x d x लिख दिया। अब यहां देखिए टू से टू कट गया भाई, और ई यहां एक बार ध्यान से देखें तो देखो भाई ये एक और मिस्टेक आप यहां ना करें, देखो हमने मिस्टेक की है, ये जो वन बाई टू था इससे तो मल्टीप्लाई कर लिया था हमने, ये जो दिख रहा था इससे, लेकिन इससे नहीं किया है भाई, ये जो ब्रैकेट दिख, ये दिख रहा है ना, तो ये वन बाई टू और आएगा यहाँ पे, ठीक है, ये दोनों से मल्टीप्लाई है, इससे भी और इससे भी, तो वन बाई टू जरूर लिख लें आप। अब आप एक बात ध्यान दें, ये प्लस का वन बाई टू है, ये माइनस का वन बाई टू है, और integration ऑफ वन अपॉन में ये वन दो एक कम दो, one upon one plus two x का होल स्क्वायर यहाँ भी है और ई की टू एक्स यहाँ भी है, एक बार प्लस के साथ और एक बार माइनस के साथ, तो इस सारे से ये सारा कट जाएगा भाई, कट गया, क्लियर है। तो क्या बच गया अपना, ये बच गया। तो therefore I is equal to आप क्या लिख देंगे, वन बाई फोर, दो दूनी चार हो गया ना, और one by one by four into into में क्या वन प्लस टू एक्स और ई की पावर टू एक्स, ई की पावर टू एक्स, ठीक है। ये वन आप चाहे लिखें चाहे ना लिखें, प्लस सी, यही क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा। ये तो मैंने रफली बताया अभी आपको कि कैसे डिफ्रेंशिएट कर लेंगे आप। ये था आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, आप नोट कर लेंगे फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखें भाई, अपने पास integration of one plus x log x पूरे के अपॉन में एक्स ई इंटू ई की एक्स डी एक्स ये दिया हुआ है, इसको इंटीग्रेट करना है। तो कैसे करेंगे, ये जो एक्स है वो वन के नीचे भी है और एक्स लॉग एक्स के नीचे भी है, ठीक है, इसको सेपरेट सेपरेट कर देते हैं हम। I is equal to integration of one upon x plus x log x के अपॉन में भी क्या है, x है, इंटू ई की power x d x. Clear भाई, इससे x से x कट गया, इसको आप क्या लिख देंगे, वन बाई एक्स और मल्टीप्लाई कर दे ई की एक्स को अंदर d x plus integration of log x और इंटू ई की पावर एक्स डी एक्स। यहां देखें तो देखो भाई किसका डिफरेंशिएशन दूसरे में नजर आ रहा है, वन बाई एक्स का डिफरेंशिएशन क्या लॉग एक्स होता है? नहीं, लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन वन बाई एक्स होता है, बिल्कुल होता है, लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन वन बाई एक्स। तो इस वाले को मानेंगे, इस वाले को फर्स्ट और सेकंड करना है, इसको एज इट इज रखना है, ठीक है ना। इसका डिफरेंशिएशन इसमें है तो इसको मानना है, ये फर्स्ट और ये सेकंड करो तो one by x as it is, e की एक्स integration ऑफ और प्लस इसको करें पहले वाला as it is log x as it is, दूसरे का integration minus integration of first का डिफरेंशिएशन लॉग ऑफ एक्स का और दूसरे का integration यानी ई की एक्स का, और जो ये आ जाएगा उसका integration करना है आपने एक्स के रिस्पेक्ट में। क्लियर है? करो भाई, वन बाई एक्स ई की power x d x as it is plus log x e की एक्स का Integration ई की एक्स ही होगा, माइनस डिफरेंशिएशन करो लॉग एक्स का एक्स के रिस्पेक्ट में तो वन बाई एक्स आ जाएगा, ई की एक्स का Integration ई की एक्स ही होता है, हो गया, और ये डी एक्स बाहर वाला लिख दिया। यहाँ पे देखें तो ये सेम चीज प्लस के साथ और ये सेम चीज माइनस के साथ, तो इससे ये कट गया भाई, क्या आ गया अपना लॉग एक्स इंटू ई की पावर एक्स प्लस सी, यही क्या हो जाएगा इसका आंसर। इसको आप नोट कर लेंगे भाई। क्वेश्चन नंबर 14 देखेंगे भाई, I is equal to integration of log x d x upon one plus log x का होल स्क्वायर है। देखो इस क्वेश्चन को हम दो तरह से देखेंगे। फर्स्ट टाइप अगर हम बात करें तो कैसे कर लेंगे, नीचे जो दिख रहा है वन प्लस लॉग एक्स, तो ऊपर अगर अपने को वन प्लस लॉग एक्स दिख जाए तो अपना काम बन जाएगा भाई कुछ। देखो कैसे, और एक बात यहाँ ध्यान रखने की ये है कि इसमें e की पावर x नहीं है, सब, सब क्वेश्चंस में e की x यहाँ इंटू में आया है ना, तो कोई दिक्कत नहीं है। देखो कैसे देखेंगे, नीचे वाले की तरह ऊपर वाला बनाएंगे और नीचे वाले की तरह ऊपर वाला बनाएंगे तो इसमें एक ऐड कर दें आप। अब एक ऐड करेंगे इसमें ऊपर तो एक सब्ट्रैक्ट भी करना पड़ेगा। <clears throat> अपॉन में वन प्लस लॉग एक्स की होल स्क्वायर चल रहा है भाई, और ये ब्रैकेट में लिख देता हूं मैं बाहर डी एक्स। क्लियर है? अब यहां बात करें तो वन प्लस लॉग एक्स के नीचे ये लिखें तो इसको लिख देता हूं मैं integration ऑफ इसको Log x plus one upon one plus log x की क्या है होल स्क्वायर, यहाँ कुछ भी नहीं तो पावर वन है भाई, और माइनस वन के नीचे भी है ये वन प्लस लॉग एक्स की होल स्क्वायर, ठीक है, और इंटू डी एक्स। क्लियर है। अब इस सारे से ये कट जाएगा, एक पावर बच गई, तो अलग अलग Integration लगा लेता हूं। One upon one plus log x d x minus integration of one upon one plus log x की whole square into d x. लिख लिया भाई। अब यहां पे देखें तो ध्यान से देखें तो आपको इसका differentiation one upon one plus log x का ये नजर आ रहा है। देखो हमने आपको बताया है कि छोटी पावर को अगर आप लेट करेंगे, अगर इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो ये नजर आएगा, बड़ी आएगा। देखो आप करके दिखा देता हूं मैं, d by d x of किसका, इसको ऊपर लेके जाओ तो वन प्लस लॉग एक्स की होल पावर कितनी हो गई, माइनस वन। अब करो इसका डिफरेंशिएशन तो माइनस वन आगे, वन प्लस लॉग एक्स की कितनी बन गई, माइनस टू। ये तो इसका हुआ पावर का। अब अंदर का करें तो वन का जीरो और लॉग एक्स का वन बाई एक्स और लिखेंगे भाई, तो ये क्या आ गया अपना माइनस वन बाई एक्स, और ये नीचे आएगी, इसको तो लिख लिया हमने, ये नीचे आएगी वन प्लस लॉग एक्स की होल स्क्वायर, पॉजिटिव में हो जाएगा। ये आ गया इसका डिफरेंशिएशन। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे ध्यान दें हम तो अपने को देखो इसका डिफरेंशिएशन हमने क्या किया भाई, minus of one minus of one one plus log x की माइनस दो, इसका जीरो और लॉग एक्स का वन बाई एक्स हमने कर लिया, ठीक है। अब आगे करते हैं तो इसको देखें तो ये देखो ये आ रहा है वन प्लस लॉग एक्स की whole square one by x आ रहा है भाई। यहाँ पे जो ये वन बाई एक्स आ रहा है इसका डिफरेंशिएशन देखो इसमें आएगा आपका, कब आएगा ये, अगर आप इसको पुट करेंगे तो देखते हैं क्या आता है। ये चीज तो आ रही है कि नहीं आ रही है, आप ये ध्यान दें पहले तो। ये तो आ रहा है ना भाई, इसका डिफरेंशिएशन ये तो आ रहा है, है ना। तो इसको अगर आप फर्स्ट और सेकंड मानेंगे, किसको मानेंगे, ये सारा फर्स्ट है और डीएक्स क्या है सेकंड, डीएक्स क्या है सेकंड। अगर आप डीएक्स को नहीं मानते तो एक्स की पावर जीरो, आप देखो x की पावर जीरो क्या होता है, वन होता है ना, तो आप इसके इंटू में x की पावर जीरो लिख सकते थे, ठीक है। और वैसे भी ऐसे क्वेश्चन मैंने dx को सेकंड माना है आपकी एक्सरसाइज में 9.7 में मान के क्वेश्चन को करके भी दिखाए हैं, ठीक है। आप जरूरी नहीं है x की पावर जीरो लिखें, आप इसको ही सेकंड मान लें, क्योंकि इसका तो Integration होना है और dx का Integration x हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो पहले वाला as it is one upon one plus log x as it is, दूसरे का Integration यानी कि dx का integration minus integration of फर्स्ट का differentiation d by d x of किसका भाई, one upon one plus log x का, और दूसरे का Integration यानी कि डी एक्स का Integration, और जो ये आ जाएगा उसका Integration करना है एक्स के रिस्पेक्ट में, क्लियर। और ये एज इट इज लिख देता हूं, minus of integration one upon one plus log x की होल स्क्वायर डी एक्स लिख दिया भाई। अब आगे करो इसको solve, one upon one plus log x और डी एक्स का Integration एक्स हो जाएगा, माइनस इसका डिफरेंशिएशन हमने ये किया है देखो, तो ये माइनस है वो भी माइनस आया इसका डिफरेंशिएशन, ठीक है। वो आप रफली करके देख लेंगे तो इसको क्या कर देगा, प्लस वन बाई एक्स, और यहाँ क्या है वन प्लस लॉग एक्स की होल स्क्वायर लिखेंगे, ये तो डिफरेंशिएशन लिखा है। दूसरे का Integration डी एक्स का Integration क्या आ जाएगा, एक्स आएगा इनटू में एक्स लिख दिया भाई, ये इनटू में एक्स हो गया, और ये डी एक्स बाहर लिख देता हूं, माइनस यहाँ क्या चल रहा है one upon one plus log x की होल स्क्वायर चल रहा है डी एक्स। अब यहां देखें तो इस एक्स से ये एक्स कट जाएगा, क्लियर भाई, कट गया। अब देखो ये प्लस का one by one plus log x की होल स्क्वायर है और ये माइनस की one upon one plus log x की होल स्क्वायर डी एक्स है, है ना। हो गया ना अब अपना काम फिट। जो आपको ये एक्स जो था एक्स्ट्रा नजर आ रहा था कि एक्स तो दिखा ही नहीं, तो ये डी एक्स के Integration से आया कि नहीं आया देखो, और इस एक्स से ये एक्स कट गया, इसमें कट गया कि नहीं, तो इसमें यहाँ एक्स नहीं दिख रहा था ना, तो कहाँ दिखेगा जब इससे ये कट ही जाएगा। तो ये पॉजिटिव का और ये सारी चीज नेगेटिव की, तो इस सारे से ये सारा कट गया, क्या आ गया अपना, ये आ गया therefore x upon one plus log x plus c, यही क्या हो जाएगा इसका आंसर। ये आप नोट कर लेंगे, ये रफली था भाई, ठीक है। फिर हम इसका सेकंड मेथड बताते हैं। जैसे आपने देखा कि हमने पढ़ा है e की पावर x इंटू में आ रहा था, लेकिन यहाँ तो वो नहीं आया, फिर भी हमने इस क्वेश्चन को इस तरीके से कर लिया है, ठीक है। और ये दूसरा तरीका भी हम आपको बताएंगे, ठीक है, आप इसको नोट कर लें पहले। अब इसको दूसरे मेथड से देखते हैं भाई। देखो ये और में कर लेंगे आप, यहाँ पे कैसे करेंगे देखो, अगर आप log x को log x को पुट कर लें, log x को पुट कर लें t, ठीक है भाई, तो क्या होगा देखो, आप log x को पुट करेंगे t, तो एक बात तो ये समझ लें आप कि इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं e की power t is equal to x, e की power t is equal to x। देखो कैसे लिख लिया भाई, यहां पे एक बात ध्यान रखें, log of x is equal to t लिखा या कुछ भी नहीं लिखा तो बेस में e होता है, क्या होता है e। तो आपने क्या करना होता है कि e की पावर में जो यहां पे लिखा है इक्वल के इधर, उसको पावर में ले जाते हैं, e की पावर में ले गए, इज इक्वल टू एक्स लिखेंगे। अब आप ये देखें कि इस, ये हमने ठीक लिखा है या नहीं लिखा, तो टेकिंग लॉग बोथ साइड आप लेके देखें, Taking log both side आप लेके देखें तो log ऑफ e की power t is equal to log x। अब यहां पे देखें तो log m raise to n हमने आपको क्या बता रखा है, n log m होता है भाई, प्रॉपर्टी होती है कि नहीं। तो यहां पे t को आगे ले आएंगे, t log e is equal to log x। तो यहां क्या है भाई, t is equal to यहां पे t t और log e, e की वैल्यू कितनी होती है, log e की 1 is equal to log x, यानी कि t किसके इक्वल आ गया, log x के। तो देखो log x को ही तो t माना था भाई हमने, log x को ही तो t माना था, वापिस यही चीज आ गई कि नहीं, यानी कि e की power t is equal to x, ऐसा आप लिख सकते हैं। ये बात क्लियर है, ये कैसे लिख लिया हमने, ठीक है। अब आगे देखते हैं, हमें यहाँ पे बात करें तो आप i is equal to जब आप लिखेंगे इसको तो सारे को t में लिखेंगे, तो log x को तो हमने लिख लिया t, और नीचे अगर बात करें तो अपॉन वन प्लस और log x को लिख लिया t, इसका क्या हो जाएगा होल स्क्वायर। यहां बात करें dx की, तो dx को भी तो लिखना है हमने, तो मतलब डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा इसको x के रिस्पेक्ट में, तो इसको x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो e की पावर t का e की पावर t, ठीक है। फिर t का करेंगे तो dt by dx लिखोगे भाई, और x का x के रिस्पेक्ट में क्या होगा वन, x का x के रिस्पेक्ट में क्या होगा वन। ये dx हम इधर ले गए तो क्या हो जाएगा, ये dx is equal to e की पावर t dt हो गया। dx is equal to यानी dx की जगह अब हमने क्या लिखना है, e की पावर t dt। देखो log x को मैंने t रख लिया, ये यहाँ भी t, और dx की जगह हमने रख, रख लिया e की पावर t dt। Clear है। अब हमने इसको सोल्व करना है। अब देखो e की पावर t यानी कि e के रूप में आ गया कि नहीं, एक्सपोनेंट के रूप में, क्वेश्चन में तो नहीं था, हमने बना लिया, ऐसा हो गया। अब देखो हम क्या करेंगे, जैसे नीचे दिख रहा है वैसा ऊपर बनाने की कोशिश करेंगे, तो इसमें एक ऐड कर देंगे और एक ऐड करेंगे तो एक सब्ट्रैक्ट भी करना पड़ेगा। नीचे चल रहा है वन प्लस टी का होल स्क्वायर और इसके इंटू में क्या चल रहा है, ई की power t d t। Clear भाई। अब यहां देखें तो ये सेपरेट सेपरेट कर ले हम इसको, t प्लस वन के नीचे वन प्लस टी का होल स्क्वायर, ठीक है, और माइनस वन के नीचे भी वन प्लस टी का होल स्क्वायर है, इंटू ई की power t d t. Clear. इस सारे से एक पावर से एक पावर कट गई, एक रह गई, यानी कि क्या बच गया, integration of one upon one plus t और ई की पावर टी को अंदर मल्टीप्लाई भी कर दो भाई डी टी, माइनस ये माइनस और one upon one plus t का होल स्क्वायर और e की t dt। Clear है, लिख दिया हमने। अब देखो अगर हम देखें तो one upon one plus t का डिफरेंशिएशन ये आ जाएगा, छोटी पावर दिख रही है ना वन अपॉन ये, तो इसका डिफरेंशिएशन ये आ जाएगा भाई। तो हम क्या करेंगे, इसको फर्स्ट और सेकंड मानेंगे, ये पूरा first one upon one plus t और ये सेकंड। क्लियर है। देखो ये मैंने आपको समझाने के लिए बताया था, आप इसको भी नोट कर सकते हैं। मैं अब इसको मिटा देता हूँ भाई। अब आगे क्वेश्चन को देखते हैं इसको। अब देखें भाई यहाँ पे क्या है, ये I is equal to चल रहा था अपना, I is equal to, तो फर्स्ट सेकंड ये माना है, तो पहले वाला एज it is यानी कि one upon one plus t as it is, दूसरे का Integration ई की पावर टी का integration minus integration of first का डिफरेंशिएशन यानी कि d by d t of t लिखना है, रटा रटा एक्स नहीं लिखना है, जब टी में फंक्शन है तो टी लिखेंगे। फर्स्ट का differentiation one upon one plus t का, ठीक है, और दूसरे का Integration ई की पावर टी का, और जो ये आ जाएगा उसका Integration और करना है आपने टी के रिस्पेक्ट में। क्लियर भाई, ये तो हो गया फर्स्ट सेकंड लगा के, इसमें माइनस ये और लिखना है हमने पीछे इसके माइनस, ये चल रहा है minus of integration one upon one plus t का होल स्क्वायर इंटू ई की पावर टी डी टी। देखो ये मैंने पूरा लिख दिया है भाई, साथ में इसको एज it is रख लिया है, ठीक है। अब करें इसको सोल्व तो क्या चल रहा है, I is equal to one upon one plus t, e की पावर टी का Integration ई की पावर टी होगा, माइनस इसके डिफरेंशिएशन की बात करें तो वन प्लस टी ऊपर जाएगा तो माइनस वन यहाँ हो जाएगा, d by d t of, अब इसका डिफरेंशिएशन करना है टी के रिस्पेक्ट में तो माइनस वन आगे, वन प्लस टी की माइनस दो हो जाएगी, यानी कि ये क्या है इसका differentiation minus one upon one plus t का होल स्क्वायर प्लस में आया भाई, तो ये देखो ये नीचे आके प्लस में हो गया, माइनस यहाँ है माइनस इसमें आ रहा है, तो ये इसको क्या कर देगा प्लस, इसको लिखे plus one upon one plus t square हो गया भाई। फर्स्ट का डिफरेंशिएशन हमने लिख दिया, ये होल स्क्वायर यहाँ लिखे भाई, ध्यान दे मिस्टेक ना करें। और दूसरे का Integration ई की टी का Integration ई की टी होता है, और ये डी टी, और ये बाहर इसके साथ में चल रहा है अपना one upon one plus t का होल स्क्वायर ई की पावर टी और डी टी। क्लियर है भाई। अब यहाँ पे देखें तो ये सेम चीज प्लस के साथ ये है ना, और ये माइनस के साथ, तो प्लस और ये माइनस का पूरा कट जाएगा, तो क्या आ गया अपना, अपना आ गया ई की power t upon one plus t plus c लिख देंगे, इंटीग्रल कांस्टेंट। क्लियर है। अब हमने t की वैल्यू वापिस रख देनी है, t की वैल्यू वापिस, तो देखो e की पावर t को क्या क्या था अपना x, x के रूप में बनाना है। अब आपने इसको वन प्लस टी, खाली t को लिखना है तो क्या लिखेंगे log x, plus c, यही क्या हो जाएगा इसका आंसर। देखो वही आंसर आया इससे भी, एक ये मेथड भी आप नोट कर लेंगे भाई। क्वेश्चन नंबर 15 और क्वेश्चन नंबर 16 एक साथ देखेंगे भाई, क्यों कह रहा हूं मैं ये बात। देखो यहाँ पे Integration करना है log x minus one upon log x की होल स्क्वायर डी एक्स का, और यहाँ करना है integration one by log x minus one by log x की होल स्क्वायर डी एक्स का। अब देखो ये दोनों एक ही हैं, कैसे? इसमें अगर हम देखें तो ये log x की होल स्क्वायर log x के नीचे भी है और ये वन के नीचे भी है। हम इसको लिख सकते हैं integration of log x upon log x की whole square minus one upon log x की होल स्क्वायर, लिख सकते हैं ना भाई आप इसको ऐसे। अब यहां देखो तो एक log x से एक log x से एक कट जाएगा, तो क्या आ गया आपका one by log x minus one by log x की होल स्क्वायर और डी एक्स, ठीक है। अब देखो इसको ही किया है ना हमने, और वहां देखो बिल्कुल सेम है ये। देखो इसको आप क्वेश्चन नंबर 16 भी बोल सकते हैं, बोल सकते हैं कि नहीं, ठीक है। तो इससे आगे सोल्व कर देंगे क्वेश्चन 16 को आप, जैसे आप यहां पे करेंगे इसको, ठीक है। तो देखते हैं भाई, ये नहीं करेंगे हम, अब आप बिल्कुल इसकी तरह ही इसको आगे कर लेंगे उस क्वेश्चन को, ठीक है। अब यहां पे देखते हैं, इसको Integration को अलग अलग लगा दें तो one by log x d x minus, इनके आंसर भी दोनों के सेम हैं, आप भले ही चेक कर लें आपके आंसर में वन अपॉन लॉग, क्योंकि क्वेश्चन ही सेम है ये, बस इसमें थोड़ा सा अपने को इनडायरेक्ट रूप से दे रखा है, उसमें डायरेक्ट दे दिया, पहले से ही सेपरेट कर कर के दे दिया, पका पकाया। अब यहाँ देखो भाई, हमने ये Integration अलग अलग कर लिया। अब यहाँ पे देखें तो वन बाई लॉग एक्स, इसकी पावर कुछ भी नहीं तो वन है, तो इसका डिफरेंशिएशन डेफिनेटली ये आएगा, तो इसको फर्स्ट सेकंड मान लेंगे। ये पूरा first one by log x और ये सेकंड, तो पहले वाला as it is one by log x, दूसरे का integration minus integration of first का डिफरेंशिएशन किसका, वन बाई लॉग एक्स का, और दूसरे का Integration यानी कि dx का, और जो ये आ जाएगा उसका Integration x के रिस्पेक्ट में कर दिया भाई, माइनस, अब इसको लिख दें वन बाई लॉग एक्स की whole square dx, clear. अब one by log x d, इसका dx का Integration x आ जाएगा, minus integration of one by log x का डिफरेंशिएशन क्या आएगा भाई, देखो log x का differentiation one by log x का इसको ऊपर लेके जाएंगे तो माइनस वन हो गया, माइनस वन आगे log x की कितनी हो जाएगी, माइनस टू हो जाएगी, तो इसको minus one upon log x की प्लस की होल स्क्वायर लिख सकते हैं आप, इसका डिफरेंशिएशन ये आ जाएगा।
तो लिखें यहाँ पे माइनस ऑलरेडी था तो वो माइनस, तो माइनस क्या हो गया plus one upon log x की होल स्क्वायर और dx का Integration क्या हो जाएगा x, ठीक है, और dx यहाँ पे है भाई, dx यहाँ पे। और एक बात और ध्यान दे भाई, यहाँ हम एक मिस्टेक कर रहे हैं, देखो डिफरेंशिएशन हमने पूरा नहीं किया, ये मिस्टेक कर दी हमने। <clears throat> एक बात ध्यान दें, देखो आपने ये पावर का किया है, माइनस वन आगे लॉग एक्स की और ये इसमें से एक कम कर दिया तो पावर का हुआ, अब अंदर का भी तो करना है, लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन वन बाई एक्स भी तो आएगा, तो ये क्या हो गया माइनस वन बाई एक्स और लॉग एक्स की होल स्क्वायर किसमें हो जाएगा माइनस टू है ना, तो नीचे आके प्लस में टू हो जाएगा, तो ये आया इसका डिफरेंशिएशन। तो माइनस यहाँ आया, माइनस यहाँ था, ये प्लस हो गया, और वन अपॉन लॉग एक्स की whole square into x, x और लिखें भैया आप यहाँ पे एक्स और लिखें। दूसरे का Integration ये, इसका Integration डी एक्स का तो एक्स हो गया, d x minus one upon log x की होल स्क्वायर डी एक्स। ये मिस्टेक नहीं करनी है भैया, आपने अंदर का भी करना है, ठीक है। अब क्या हो जाएगा, इस एक्स से ये एक्स कट गया तो क्या आ गया अपना, यहाँ पे इस एक्स से ये एक्स कटने के बाद one upon log x into x plus, ये बात करें तो वन अपॉन में लॉग एक्स की whole square d x plus का है और ये माइनस का है, वन अपॉन में लॉग एक्स की होल स्क्वायर डी एक्स, तो इस ये माइनस का ये प्लस का कट गए भाई, क्या आ गया आपका वन अपॉन में लॉग एक्स यानी कि एक्स अपॉन लॉग एक्स, एक ही बात है, ऐसे लिख सकते हैं इसको, प्लस सी, यही क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा फिफ्टीन का भी और सिक्सटीन का भी। देखो इस बात को ध्यान दें आप, लॉग एक्स इनवर्स का डिफरेंशिएशन ये आएगा भाई आपका, ठीक है। आपने लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन करना भी नहीं भूलना है <clears throat> पावर के बाद। अब देखो, और ये और ये दोनों क्वेश्चन सेम है, ये यहां से स्टार्ट हो जाएगा, देखो इससे अगला ये स्टेप तो यही है और इससे अगला ये, ठीक है। आपने अलग-अलग Integration लगा के और इसको सोल्व कर देना है। ये थी फ्रेंड्स आपकी exercise 9.8। अगर आपको वीडियो समझ आ रही है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, अगर आपने नहीं किया है तो। हमें ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए भाई, हम पूरा सिलेबस आपको इसी तरह बोर्ड पे करवाएंगे। आप अपने फ्रेंड सर्कल में भी बताएं और हमें फुल सपोर्ट करें जितना आप कर सकते हैं। आप इसको नोट कर लेंगे। Thanks for watching my video.